हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ dry fruit chocolate. ये चॉकलेट बच्चे ही नहीं बड़ों को भी बहुत पसंद आते हैं। तो आइए बनाते ऐसे बहुत ही टेस्टी और आसान चॉकलेट की रेसिपी। इसके लिए मैंने लिया है डार्क चॉकलेट। ये इजीली किसी भी मार्केट में अवेलेबल होता है। इसमें से मैं तोड़ के एक बार का इस्तेमाल कर रही हूँ। हमें एक साथ पूरे चॉकलेट को मेल्ट नहीं करना है, जितना बनाना है एक बार में उतना ही मेल्ट करना है। अगर बहुत ज़्यादा चॉकलेट भी बनाना है तो थोड़ा-थोड़ा मेल्ट करना। अब मैंने चॉकलेट को काट लिया है, उसके बाद Dry Fruits को भी मैंने ले लिया है। चॉकलेट को ज़्यादा बड़ा या ज़्यादा छोटा नहीं करना है, हमें एक जैसा करना है, चाहे आप किसी भी शेप में करो। एक जैसा काटने से मेल्ट करने में आसानी होता है। अब मैंने इसको लिया एक कांच वाले बाउल में। उसके अलावा एक बर्तन में मैंने पानी गर्म होने रख दिया है। पानी गर्म हो रहा है। अब मैंने गैस का फ्लेम एकदम स्लो कर दिया है और हमें ये कोशिश करना है कि पानी बर्तन को ना लगे। अब मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करते हुए इसे हमें मेल्ट करना है। चॉकलेट बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है और बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है। इसे हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं करना है। अब मैं इसको मिक्स कर रही हूँ और इसको डबल बॉईल करते समय हमें ये कोशिश करना है कि इसमें जो भी स्पून का इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें बिल्कुल भी नमी ना हो। लकड़ी का स्पून बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना। कोशिश करना है कि स्टील का इस्तेमाल करें और वो एकदम सूखा हो। आप चाहो तो इसे माइक्रोवेव में भी कर सकते हो। अगर माइक्रोवेव में करोगे तो 30 सेकंड में बन के रेडी हो जाएगा। अब मैंने बर्तन में एक तरफ स्पून डाला है ताकि इसमें जो पानी में जो भाप रहता है वो साइड से निकल जाए। अब चॉकलेट मेल्ट हो गया। चॉकलेट मेल्ट होने में 2 मिनट लग गया है। 2 मिनट में ये मेल्ट हो गया। अब ये थोड़ा गर्म है तो मैं इसे नॉर्मल कर रही हूँ। अब मैंने लिए हैं चॉकलेट के मोल्ड्स। मैंने इस तरीके के लिए हैं। आपके पास जो भी अवेलेबल है मोल्ड आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैंने इसमें पहले थोड़ा सा चॉकलेट डाला है, एक साथ पूरा नहीं भरना है। फिर उसके बाद मैंने इसमें डाला है एक ड्राई फ्रूट, बादाम डाला है, उसके ऊपर थोड़ा सा और चॉकलेट डाल रही हूँ। इसी तरीके से हम लोग सारे जो चॉकलेट के बॉक्स है उसको फिल कर लेंगे। चॉकलेट के जो मोल्ड्स है सिलिकॉन के भी मार्केट में इजीली अवेलेबल रहते हैं, तो आपके पास जो भी अवेलेबल है आप उसका इस्तेमाल करना। मेरे पास ये पहले से रखे हुए थे इसलिए मैंने इनका इस्तेमाल किया है। अभी मैंने चॉकलेट डाला है, उसके बाद मैं इसमें कुछ बादाम डाल रही हूँ और कुछ काजू डाल रही हूँ। आपके पास और भी कोई ड्राई फ्रूट है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि अखरोट है, किशमिश है, या उन Dry Fruits का इस्तेमाल करना जो आपके बच्चे ज़्यादा पसंद करते हैं। अभी मैंने इनको फिल कर लिया है, इसको हल्का टैप करके मैं रखूँगी साइड में और एक और मोल्ड लेके मैं उसमें भी सेम इसी तरीके से फिल करूँगी। ये चॉकलेट बहुत जल्दी बनते हैं, बहुत हेल्दी है। हेल्दी इसलिए है क्योंकि इसे हम लोग घर में बना और इसके अंदर हम लोग Dry Fruits का इस्तेमाल कर रहे हैं। इस तरीके से बना के आप बच्चों को ही नहीं किसी को गिफ्ट भी दे सकते हो पैक करके, बहुत अच्छा लगता है। अब मैं इसमें रख रही हूँ Dry Fruits. Dry Fruits रख के फिर से मैं उसी तरीके से चॉकलेट डाल के इसे फिल कर लूँगी। उसके बाद इसको मैं फ्रीज़र में रखूँगी सेट होने के लिए। आधे घंटे में ये सेट हो जाता है, कभी-कभी थोड़ा सा टाइम भी लग सकता है। अभी मैंने इनको टैप करके फ्रीज़र में रख दिया है। आधे घंटे बाद हम लोग चेक करते हैं। मैंने आधे घंटे बाद चेक कर लिया, चॉकलेट एकदम अच्छे से सेट हो गए। अब मैं इसको निकाल रही हूँ। कर किसी एयर टाइट डब्बे में, पेपर या पॉलीथीन में अच्छे से रैप करके रख देना, अदरवाइज़ इसमें नमी आ जाएगा।
इसे आप फ्रिज में रख के एक महीने से ज़्यादा भी खा सकते हो। फ्रिज के बाहर रखने से पंद्रह दिन तक ख़राब नहीं होता है। अब आप भी ये टेस्टी चॉकलेट बनाइए। अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.